Hello friends, good morning all of you. आप सभी कैसे हो? होप आप अच्छे होंगे। तो आज हम आए हैं आपके सामने नए टॉपिक के साथ और नई वीडियो के साथ। तो प्लीज़ वीडियो पर अंत तक बने रहें और देखना हमने क्या किया, अपने प्लांटों के लिए क्या जुगाड़ किया है। तो ये देखिए मेरे छोटे छोटे सभी पोट रखे हुए हैं, इन्हें अभी जगह नहीं मिल रही। देखिए कैसे लगाए हुए प्लांट तो ज़्यादा हो गए हैं, जगह है कम मेरे पास। तो इसके लिए मुझे आज थोड़ा सा एक जुगाड़ करना था इन छोटे छोटे प्लांटों को एक साथ रखने के लिए। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी वीडियो शेयर करूं। ये सभी छोटे छोटे पोट बड़े प्लांटों के पास रखे हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये मेरे पास है स्टैंड, जो चप्पल जूते रखते हैं स्टैंड में, सभी के घर पे होता है और आजकल कोई भी इसका यूज़ ज़्यादातर तो नहीं कर रहे हैं, इस तरीके के स्टैंड का यूज़ नहीं कर रहे, अलमारियाँ बनवाते हैं। तो ये मेरे पास वेस्ट में पड़ा हुआ था पहले का, तो मैंने इसको रखा हुआ था। पहले भी मैं सोचती थी किसी काम में तो यूज आएगा ही, तो इस स्टैंड का यूज करेंगे आज हम अपने प्लांटरों को रखने के लिए। तो यहाँ पर एक फट्टी नहीं थी तो मैंने ये वेस्ट में पड़ा हुआ था, बच्चों का बैट है पुराना, अब तो नहीं खेलते इसे, इसको यहाँ पे जमा दिया है, लगा दिया है। चाहे तो आप इस पर ग्रीन मैट सी होती है उसका यूज कर सकते हैं, पर मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैं इस पर एक वाइट फोम है उसका यूज़ करूँगी। तो ये देखिए मेरी वाइट फोम है, तो मैं इस एक को ऊपर की तरफ एक को नीचे बिछा दूँगी और फिर निकलेंगे ये, और भी निकलते हैं मेरे पास कपड़े वगैरह सूट वगैरह के अंदर से निकलती है, तो इसके अंदर यहाँ पर भी बिछा दूँगी मैं बाद में। अभी फ़िलहाल तो ये दो ही थी मेरे पास, मैंने और पहले फेंक दी थी, नहीं तो कपड़ों में ये निकलती है। तो ऊपर और नीचे की तरफ मैंने बिछा ली है। अब रखेंगे अपने पोट्स को, ये जो छोटे छोटे पोट्स हैं उनको अब रखेंगे। तो इन पोटों को रखेंगे हम यहाँ पर। अब ये ज़्यादा पोट्स आ जाएंगे मेरे, सभी पोट्स को रखेंगे लाइन से। और ये देखो तो ये देखिए हमने कर दिया है सभी प्लांटों को शिफ्ट, और देखिए कितने प्लांटर आ गए हैं इसके अंदर। और मेरी वहाँ पर जो दीवार है वो हो चुकी है खाली बिल्कुल। और ये देखिए कितने सारे पोट्स इसके अंदर आ चुके हैं। और हम साइड से भी हैंग कर सकते हैं, यहाँ पर भी हैंग कर सकते हैं इसके, और इस तरफ भी हैंग कर सकते हैं। तो ये देखिए इस पे भी मैंने एक फट्टी के ऊपर भी छोटे छोटे पोट्स को कितने अच्छे से डेकोरेट किया है। तो ये देखिए कैसा लगा आपको, प्लीज़ लाइक और कमेंट करके बताना। तो अब हम करेंगे साइड से डेकोरेट करेंगे, क्योंकि ये इस तरफ से अजीब सा लग रहा है दिखने पर। तो यहाँ पे रखेंगे हम एक प्लांट को इस तरफ इस कोने पर। तो ये देखिए इस पोट को हम लेके आए हैं दूसरी जगह से और ये यहाँ पे रखा है। और ये देखिए किस तरीके से फैला हुआ है, इसको ऊपर की तरफ से बांध देंगे और साइड से ये देखिए ये एरिया कवर हो जाएगा। तो इसको अब बांध देते हैं ऊपर दीवार पे।
देख सकते हैं आप यहाँ पे।
तो ये देखिए ये हमने ऊपर की तरफ से बांध दी है। और ये देखिए इस तरफ से दिखाती हूँ आपको, बिल्कुल ही अच्छे से लग रहे हैं। तो आप बताओ कैसा लगा आपको मेरा ये आइडिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।